मध्य प्रदेश को लेकर लोगों की नजरें बड़ी अटक गई हैं। 20 तारीख को वहाँ पर देखिए सर कितने वैक्सीन दिए गए हैं। इसी से ये सवाल उठता है। फुल स्क्रीन एक बार दिखा दीजिए, हमारे दर्शक अच्छे से देख लें। फुल स्क्रीन, फुल स्क्रीन दिखाइए, फुल स्क्रीन। ये मध्य प्रदेश के आंकड़े हैं सर, हमने सात दिन के आंकड़े निकाले हैं। फुल स्क्रीन दिखाइए। ये देखिए, ये आंकड़े हम आपके सामने रख रहे हैं। डेट वाइज हम आपको दिखा रहे हैं कि किस दिन कौन सा लगा। ये यूपी आ गए आप, मध्य प्रदेश का दिखाइए। ये देखिए सर, मध्य प्रदेश में छह सौ बानवे डोज भी लगे हैं इस सप्ताह में। वहाँ से आप सीधे सत्रह लाख पहुँचता है एक दिन में। तो ये सवाल आ रहा है कि क्या कल के इवेंट के लिए पूरे सप्ताह में कम वैक्सीनेशंस की गई? ऐसा ही राज्यभर हम हर राज्य के आंकड़े दिखा रहे हैं और ये सवाल उठ रहा है कि 217, 682 ऐसे ऐसे वैक्सीन पूरे सप्ताह में दिए गए ताकि एक टारगेट को हम 21 जून को दिखा सकें। ये कैसे सही हो सकता है सर?
देखिए अंजना जी, पहली बात तो है ये जो कल 21 तारीख को बाकी दिनों से अलग करके देखा जा रहा है, स्वाभाविक है कल से ये प्रोसेस शुरू हुआ कि सेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट होगा और ये सेंट्रलाइज्ड प्रोसेस कल से आरंभ होता है तो स्वाभाविक है एक प्रोसेस कल से शुरू हुआ है। उससे पहले का प्रोसेस धीमा था, इसीलिए तो कल का प्रोसेस शुरू किया गया। और मैं तो बहुत सिंपल लैंग्वेज में लोगों को समझाने का प्रयास करूँगा। चलिए मैं मानता हूँ कि परसों कम वैक्सीनेशन हुआ था, कल तो ज्यादा वैक्सीनेशन हुआ, आज भी ज्यादा वैक्सीनेशन हो रहा है, आज भी आप डैशबोर्ड में जाके देख सकते हैं। तो हम अच्छाई की तारीफ करें या उसको लेकर रोना धोना शुरू कर दे कि आज अच्छा क्यों हो रहा है, नंबर एक। नंबर दो, अंजना जी, चूँकि आपका आर्काइव आज तक का आर्काइव बहुत बड़ा होता है, जरा मैं रिक्वेस्ट करूँगा आपके पीसीआर से भी कि राहुल गांधी जी ने जो सेवन या एट पॉइंट की एक चिट्ठी लिखी थी छह तारीख को, उस चिट्ठी को दिखाइए। इन्होंने कहा कि हम चाहते थे कि प्रोक्योरमेंट आप करें और लगाए जो है वो राज्य के लोग। नहीं, राहुल जी ने अपने सिक्स्थ पॉइंट में लिखा था we want the states to procure vaccine. States चिट्ठी में जो चिट्ठी उन्होंने प्रधानमंत्री को लिखा था, वो चिट्ठी बहुत बार डिबेट में उस चिट्ठी को दिखाया गया है, अभी मेरे पास वो चिट्ठी नहीं है, लोग ट्वीट कर देंगे उस चिट्ठी को कि the states should have more say in procurement of vaccine, अंग्रेजी में लिखा था। खुद कहा, यहाँ इनके प्रवक्ता कह रहे हम प्रोक्योरमेंट नहीं चाहते थे, नंबर एक। नंबर दो, छत्तीसगढ़, यहाँ आंकड़े तो बहुत दिए गए, छत्तीसगढ़ के आंकड़े देखिए कल के, ओनली 84,638। मुझे समझ में नहीं आ रहा है, जब पूरे देश में लाखों में वैक्सीनेशन हो रहा है, जो कांग्रेस शासित राज्य है वो केवल पिछत्तीस हजार करके ही बैठे हुए हैं। पिछत्तीस, सॉरी, पिछत्तीस हजार बोल दिया, एटी फोर थाउजेंड, पिछत्तीस नहीं, कैंसिल, एटी फोर थाउजेंड ही करके बैठे हुए। क्यों? आपको किसने रोका था? आपके पास तो स्टॉक था, आप कर देते, आप दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख कर देते, क्यों नहीं किया? क्योंकि आपको भी दिखाना था कि नहीं, हम वैक्सीनेशन नहीं करेंगे, मोदी जी का सेंट्रलाइज सिस्टम शुरू हुआ है इसलिए हम नहीं करेंगे। तो ये किस प्रकार की राजनीति है? और अंत में देखिए, आप हमारी डिग्रियों की तो जांच बाद में कराइएगा, हमने जो <laughs> पढ़ाई लिखाई की है वो हम जानते हैं। मैं आपने प्रधानमंत्री की डिग्री के बारे में और बाकी कुछ मंत्रियों की डिग्री के बारे में यहां बात की। देखिए, आपने अभी कहा था कि वैक्सीनेशन पे बहुत सीरियस डिबेट होना चाहिए, ये सीरियसनेस है आपके डिबेट का कि आप हमारी डिग्रियों के बारे में चिंता कर रहे हैं। अगर मैं भी पूछना शुरू कर दूं कि सोनिया गांधी जी इटली में क्या काम करती थी, आप भी प्रूफ लेके आइए, तो आपको कैसे लगेगा? इसलिए सीरियसनेस के साथ आप डिबेट करिए। ये वैक्सीन का मुद्दा बहुत सीरियस है। Thank you.
जी।